हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। mppsc pre 2023 के लिए आज, सॉरी 22-23 के लिए आज हम हमारी सीरीज़ का सत्रहवां भाग करने वाले हैं। 16 वीडियो इसके मैं करा चुकी हूँ, नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। हर वीडियो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं मैं केवल वही टॉपिक आपको करा रही हूँ। मेरी हर मैं हर पीएससी में हर साल वही सीरीज़ टॉपिक में वही सीरीज़ में वही टॉपिक कराती हूँ जो एग्जाम में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। जो रेगुलर मेरे वीडियोस देखते हैं उनने ये देखा होगा कि पीएससी में आप लोगों को कितना ज़्यादा हेल्प मिलता है एग्ज़ाम हॉल में। आज शाम को एक और वीडियो लेके आऊँगी जिसमें मैं जो मध्य जो पूरे स्पोर्ट्स के जो खेल अवार्ड हैं उसमें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको ट्रिक द्वारा मैं करवाऊँगी, जिससे वो आपको याद हो जाएंगे। इसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज़, एमपी के लिए मैंने एक अलग से एमपी का कोर्स बना दिया है, एमपी टॉपिक वाइज, जिसमें मैंने गठन और पुनर्गठन के 50 MCQ करवा दिए हैं। नहीं देखे हैं तो कमेंट बॉक्स में उसकी लिंक डाल दूंगी, देख लीजिएगा। और इसके अलावा आज मैं उसका मध्य प्रदेश की भौगोलिक संरचना, मतलब मध्य प्रदेश का भूगोल आपके unit-4 से संबंधित रहेगा, वो जरूर देखिएगा। उसके करीब 41 प्रश्न मैं आपको कराऊंगी, उसके बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं जाएगा, तो वो भी आप लोग जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल में सर्वाधिक योगदान किसका रहता है? जो पूरा भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल है उसमें सबसे ज़्यादा योगदान किसका रहता है? पर्वतों का, पठारों का, मैदानों का या नदी घाटी का? तो देखो, संपूर्ण भारत के भौगोलिक क्षेत्र में अगर सबसे ज़्यादा कोई है और योगदान जो दे रहा है वो है मैदान। मैदान 43.2% भाग पर फैला है। परसेंट भी याद रखिएगा, मैदान कितने पे फैला है? 43.2% भाग पर। और अगर पठारों की बात की जाए तो पठार फैले हैं 27.7% भाग पर। और अगर हम पहाड़ों की बात की जाए, जो पठारी भाग है, पठारी भाग 27.7 है, पर्वत 10.6 है। पर्वत कितना है? 10.6। और जो पहाड़ होते हैं नदियों की घाटियों के ऊपर जो पहाड़ होते हैं, पहाड़ 18.5% है। तो ये चारों परसेंटेज याद रखिएगा। और तो संपूर्ण भारत में भौगोलिक क्षेत्रफल में सर्वाधिक योगदान किसका है? मैदान का। मैदान कितना देता है? 43.2। उसके बाद कौन देता है? उसके बाद देते हैं पठार, कितना? 27.7। फिर होते हैं पहाड़ियाँ 18.5 और लास्ट में है पर्वत। अगला क्वेश्चन है, 1964 के भारत सरकार के राजपत्र के अनुसार भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण किसके शोध पर आधारित है? 1964 के भारत सरकार के राजपत्र के अनुसार भारत के जो भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण है वो किसके शोध पर आधारित है? तो वो एसपी चटर्जी के शोध पर आधारित है। किसके? एसपी चटर्जी के शोध पर आधारित है। और उन्होंने इसको अलग-अलग भागों में बांटा, जैसे कि पहला उन्होंने ए बी सी में बांटा है। और पहला, पहला उन्होंने क्या भौतिक प्रदेश बांटा? बृहद स्तरीय।
मतलब बहुत बड़ा स्तर का। तो पहला उन्होंने क्या बांटा? बृहद स्तरीय। फिर दूसरा उन्होंने बांटा मध्यम स्तरीय, और तीसरा उन्होंने बांटा है लघु स्तरीय या सूक्ष्म स्तरीय। तो ये तीन स्तर जो चटर्जी के, एसपी चटर्जी के शोध पर आधारित हैं, जिसमें उन्होंने बृहत स्तरीय प्रदेश को चार भागों में बांटा, मतलब चार प्रदेश बताए हैं बृहद स्तरीय। और इसके बाद अगर बात की जाए मध्यम स्तरीय, तो मध्यम स्तरीय उन्होंने बताए हैं बीस। और अगर बात की जाए सूक्ष्म स्तर की, तो सूक्ष्म स्तर उन्होंने कितने बताए हैं? सूक्ष्म स्तर उन्होंने बताए हैं अट्ठावन। तो इस प्रकार से उन्होंने अपने अपना जो प्रदेश है उसका वर्गीकरण किया है। बृहत स्तरीय प्रदेश कौन-कौन से होते हैं? चार, जैसे कि उत्तर पर्वतीय प्रदेश है, विशाल मैदान है, प्रायद्वीपीय भूमि है, भारतीय द्वीप है, ये चारों बृहद स्तरीय प्रदेश में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के उत्तर में स्थित हिमालय पर्वतमाला किस पर्वतीय युग से संबंधित है? तो उत्तर में स्थित जो हिमालय पर्वतीय माला है वो अल्पाइन युग से संबंधित है और ये सबसे नवीन पर्वतमाला है। कौन सी है? सबसे नवीन पर्वतमाला है। और ये किस युग, पर्वतीय युग से संबंधित है? हिमालय पर्वतमाला, हिमालय पर्वतमाला अल्पाइन युग से संबंधित है। किससे है? अल्पाइन युग से संबंधित है। अगला है, हिमालय की उत्पत्ति से संबंधित भू भूसन्नति सिद्धांत किसने दिया था? तो हिमालय की उत्पत्ति से संबंधित भूसन्नति सिद्धांत दिया था कोवर ने। इसमें उन्होंने क्या बताया कि टेथिस भूसन्नति के दोनों ओर, जैसे उन्होंने क्या बताया कि ये यहाँ पे एक ये टेथिस सागर था और ये यहाँ पे क्या था, गोंडवाना लैंड था, और ऊपर क्या था, अंगारा लैंड था। ऊपर क्या था, अंगारा लैंड था। अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में अवसाद अवसादीकरण हुआ, जिससे यहाँ के पठारों का जो जो टुकड़े हैं, चट्टानों के टुकड़े हैं, अवसाद है, वो नदियों में मिलता रहा, जिससे हिमालय पर्वत की उत्पत्ति हुई। अगला है, अरावली पर्वतमाला तथा विंध्य श्रेणी को पृथक करने वाला भ्रंश कौन है? क्या बोल रहे हैं? अरावली पर्वतमाला तथा विंध्य श्रेणी को पृथक करने वाला भ्रंश कौन है? तो वो है जीबीटी। क्या है? जीबीटी। और अगर आप जीबीटी का फुल फॉर्म देखेंगे तो जीबीटी का फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म है ग्रेट बाउंड्री ट्रस्ट। क्या है full form? Great boundary trust GBT का फुल फॉर्म है। तो जीबीटी का फुल फॉर्म क्या है? Ground boundary ground boundary trust है, ग्रेट बाउंड्री ट्रस्ट है, याद रखिएगा। कौन सी है? ग्रेट बाउंड्री ट्रस्ट। ये अरावली पर्वतमाला तथा विंध्य श्रेणी को अलग करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये आपसे पूछे कि ये जो जीबीटी है वो कहाँ पर फैला रहता है, तो ये चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर और कोटा के बूंदी के समीप पाया जाता है। तो याद रखिएगा, अरावली पर्वतमाला तथा विंध्य श्रेणी को पृथक करने वाला भ्रंश कौन सा है? जीबीटी है।
अगला है, भारत की सर्वोच्च चोटी किस हिमालय में स्थित है? भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? केटू गॉडविन है। केटू गॉडविन भारत की कौन सी है? सर्वोच्च चोटी है और ये काराकोरम पर्वत श्रेणी में है। और आपसे बोले काराकोरम पर्वत श्रेणी कहाँ पर है, तो वो है ट्रांस हिमालय में। काराकोरम पर्वत श्रेणी कहाँ पर है? काराकोरम पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय में है और ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है। काराकोरम पर्वत श्रेणी भारत की सबसे ऊंची चोटी है और ये ट्रांस हिमालय में है। फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि काराकोरम जो है उसकी ऊंचाई कितनी है, काराकोरम पर्वत श्रेणी की ऊंचाई कितनी है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फ्रेंड्स, कमेंट सभी लोग ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं मैं ऐसे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाऊं, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं ज़्यादा वीडियो लाइए, लेकिन क्या है कि अभी सभी लोग एक्टिव नहीं हुए हैं। जल्दी से एक्टिव हो जाइए आप लोग, टाइम बहुत कम है और वैकेंसीज इतना ज़्यादा है, जिनको पढ़ना है वो लगे ही हुए हैं। एकदम एंड टाइम पे आप लोग एकदम होते हो सक्रिय और फिर बैठे रहते हैं। और जो जो मैं सीरीज़ में क्वेश्चन करा रही हूँ करते जाइए, साथ में जो mp gk का करा रही हूँ, mp gk आपको आने वाले सभी एग्जाम में और एमपीपीएससी में भी हेल्प करने वाला है, क्योंकि एमपी का वेटेज ज़्यादा है, इसलिए ही मैंने वो टॉपिक वाइज करवा रही हूँ, तो वो ज़रूर देखिएगा और इसका कमेंट में आंसर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में स्टेटस पर शेयर भी कीजिएगा वीडियो को। भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? भारत का सबसे शुष्क स्थान है लेह। भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? लेह जम्मू कश्मीर में है। भारत का सबसे शुष्क स्थान कहाँ पर है? लेह में है। अगला है, हरिद्वार व देहरादून किस हिमालय में स्थित हैं? हरिद्वार व देहरादून किस हिमालय में स्थित हैं? शिवालिक हिमालय में स्थित है। हरिद्वार व देहरादून किस हिमालय में स्थित हैं? तो यहाँ पे, यहाँ की जो घाटियाँ होती हैं वो द्वार और दून कहलाती हैं। देखो हरिद्वार में द्वार लगा है और देहरादून में दून लगा है, है ना। तो इसकी जो घाटियाँ होती हैं वो क्या कहलाती हैं? आ, वो द्वार और दून कहलाती हैं। और हरिद्वार और देहरादून किस हिमालय में है? शिवालिक हिमालय में है। हिमालय में जो पर्वत नदियाँ घाटियाँ होती हैं, पूर्व वाली जो होती है उसे द्वार कहते हैं और पश्चिम वाली जो होती हैं उसको दून कहते हैं। जो हिमालय है उसमें जो शिवालिक हिमालय है उसकी जो पश्चिम पूरब की घाटियाँ हैं वो क्या कहलाती हैं? हरिद्वार कहलाती हैं। और पश्चिम की जो घाटियाँ हैं वो क्या कहलाती हैं? दून कहलाती हैं, मतलब द्वार और दून कहलाती हैं। तो क्या आएगा इसका आंसर? शिवालिक आएगा। फ्रेंड्स, ये मेरे एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चन अगर आप डेली चाहते हैं तो ये इसके साथ आपको एक ग्रुप दिया जाता है। ग्रुप में आपकी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की तैयारी कराई जाती है और ये नोट्स आपके घर में पहुंचते हैं। आप देख सकते हैं to the point flow chart diagram सहित वन लाइनर अलग इतने सारे फैक्ट हैं, जैसे कि भारत और विश्व भूगोल है, इसमें करीब मैंने पाँच हज़ार फैक्ट कवर किए हैं जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। मध्य प्रदेश पूरा भूगोल को चित्र और डायग्राम सहित कवर किया। ऐसे ही पूरा इतिहास वन लाइनर बेस है। मध्य प्रदेश के इतिहास को बहुत अच्छे से टेबल फॉर्म में समझाया गया है।
ऐसे ही यूनिट फाइव को पूरा चित्र सहित, फ्लो चार्ट सहित हर अर्थव्यवस्था का हर टॉपिक जो जो कि सिलेबस में दिया गया है, सिलेबस के अकॉर्डिंग संविधान की जो अर्थव्यवस्था है, चाहे कंपनियां हों, चाहे अर्थशास्त्र से संबंधित वित्तीय संस्थान हो, सबको कवर किया गया है। ऐसे विज्ञान और पर्यावरण में दो हज़ार वन लाइनर हैं। भारत मध्य प्रदेश खेलकूद बहुत ही शानदार तरीके से कवर किया है। ऐसे ही सूचना प्रौद्योगिकी, इसमें एक हज़ार वन लाइनर है। और ये आयोग है, इस यूनिट टेन, इसमें चार्ट सहित कवर किया है। इसके साथ आपको एक बुकलेट फ्री मिलती है जिसमें करंट अफेयर्स, आर्थिक सर्वेक्षण, विविध के क्वेश्चन है। इसके अलावा नई रणनीति है, पशुधन जनगणना है, भारत और मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इसके साथ मिलता है आपको एक व्हाट्सएप का ग्रुप। इस व्हाट्सएप के ग्रुप में आपकी तैयारी कराई जाती है, महत्वपूर्ण अपडेट दिए जाते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए जाते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें दी जाती हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। और करंट अफेयर्स का हर छोटे से छोटा टॉपिक यहाँ पे ग्रुप में करवाया जाएगा। तो अगर आप ये हमारे नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे ऊपर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको व्हाट्सअप करना है, पेमेंट नंबर लेना है, पेमेंट करके स्क्रीनशॉट देना है, देन अपना एड्रेस सेंड करना है। एड्रेस पे सात से आठ वर्किंग डेज़ में आपके पास पहुँच जाएंगे। टाइम कम है, जितना जल्दी बुकिंग करेंगे आपको ये मिल जाएंगे। सर जल्दी हमारी एक टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च होने वाली है, ट्वेंटी फाइव एफ एल टी की टेस्ट सीरीज़ बनाई है, हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी दोनों ही उसकी उपलब्ध रहेगी। अगला है, भारत में सर्वाधिक विस्तृत प्रादेशिक हिमालय कौन सा है? सर्वाधिक विस्तृत प्रादेशिक हिमालय कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा विस्तृत अगर देखेंगे तो वो है इन इन सब में ये अलग-अलग विभाजन किया गया है प्रादेशिक हिमालय का। तो अगर आप इन इनमें देखेंगे कि सबसे ज़्यादा कौन फैला है तो सबसे ज़्यादा फैला है आपका असम हिमालय। कौन सा फैला है? असम हिमालय फैला है। इसका 720 किलोमीटर है। कितना है? 720 किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो अगर आपसे पूछें कि आ, कौन सा इसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा फैला है तो असम फैला है। अगर हम बात की जाए तो ये पश्चिम से पूर्व तक हिमालय को छह भागों में बांटा है। पश्चिम से पूर्व तक कितने भागों में बांटा है? छः। पश्चिम मतलब यहाँ से स्टार्ट होकर ये ऐसा बांटा है। सबसे पहला आता है कश्मीर हिमालय। सबसे पहला कौन सा हिमालय है? कश्मीर हिमालय है। फिर दूसरा है हिमाचल हिमालय, फिर तीसरा है कुमाऊं हिमालय, फिर है सिक्किम हिमालय, फिर है अरुणाचल हिमालय और फिर है पूर्वांचल हिमालय। इस प्रकार से इसको बांटा है। और अगर हम इसकी प्रादेशिक विभाजन जो हिमालय का किया गया है, ये तो पहाड़ वाइज किया गया है। अगर हम प्रादेशिक देखें तो सबसे पहला आता है नेपाल हिमालय। नेपाल हिमालय की जो, जो लंबाई है वो कितनी है? लगभग 800 किलोमीटर है। और पंजाब हिमालय की है 560 किलोमीटर, असम की है 720 किलोमीटर और कुमायूं की है 320 किलोमीटर। कुमायूं की कितनी है? 320 है। और असम की कितनी है? असम की 720 है।
और अगर आपसे नेपाल की पूछे तो नेपाल की 800, ये भारत में पूछा है और नेपाल थोड़ा सा, नेपाल साइड भी फैला है इसलिए ये 720। असम का पूछा है, भारत में सर्वाधिक विस्तृत, इसलिए हमने यहाँ पे असम लिखा है। और कुमायूं की 320 है। और पंजाब, एक पंजाब हिमालय भी है तो पंजाब हिमालय की 560 किलोमीटर है। तीनों ही चीज़ों को याद रखिएगा। और आपसे पूछें हिमालय को कितने प्रादेशिक भागों में बांटा गया है तो आप आंसर लगाइएगा चार प्रादेशिक बांटों में, भागों में हिमालय को बांटा है। और देखो ये भारत में सर्वाधिक विस्तृत हिमालय असम हिमालय जो कि तीस्ता नदी से ब्रह्मपुत्र गाज तक 720 किलोमीटर तक फैला है, तीस्ता नदी से ब्रह्मपुत्र गाज तक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चित एक दर्रा जिसके अंदर जवाहरलाल सुरंग स्थित है, जवाहर सुरंग स्थित है, जिसका हाल ही में प्रधानमंत्री ने उद्घाटन, मोदी जी ने उद्घाटन किया है, कहाँ पर है? तो हाल ही में जो चर्चा में रहा है दर्रा वो है बनिहाल दर्रा। और यहाँ पर भारत की सबसे लंबी सुरंग भी बनाई गई है, तो याद रखिएगा जवाहर सुरंग में बनाई गई है और ये बनिहाल दर्रा है कश्मीर में। अगला है, भारत के विशाल मैदान के भावर प्रदेश में किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं? तो भावर प्रदेश में बाहर भावर जो वो होता है जो यहाँ पे जल बहाव द्वारा जो मलबा होता है वो एक पर्वत के जो पद पदीय क्षेत्र है, मतलब ये नीचे इस, इस, इस था इकट्ठा हो जाता है बोले तो वो भावर प्रदेश कहलाता है। मतलब जल बहाव द्वारा जो मलबा रहते हैं वो पर्वतीय क्षेत्र के पर्वत प्रदेशियों में पाए जाते हैं। तो यहाँ पे जो इकट्ठे हो जाता है ये मलबा, इस क्षेत्र को बोलते हैं कांग्लोमेरेट्स। इसको क्षेत्र को क्या बोलते हैं? कांग्लोमेरेट्स बोलते हैं। तो भारत के विशाल मैदान के भावर प्रदेश में किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं? कांग्लोमेरेट्स पाई जाती हैं। तराई प्रदेश के उत्तर में क्या पाया जाता है? तो देखो तराई प्रदेश के उत्तर में भावर पाया जाता है। तराई प्रदेश के उत्तर में क्या पाया जाता है? भावर। और दक्षिणी भाग में पाया जाता है बांगर। उत्तरी भाग में क्या पाया जाता है? उत्तरी भाग में भावर पाया जाता है और दक्षिणी भाग में बांगर पाया जाता है, दोनों पाए जाते हैं। कितने सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा मध्य गंगा मैदान को गेहूं चावल की, की कृषि को अलग करती है? तो 100 सेंटीमीटर की समवर्षा रेखा मध्य गंगा मैदान को गेहूं व चावल की कृषि से अलग करती है। अगला है, नदी के ताज़ा जल सागर के लवणीय जल का मिश्रण क्या कहलाता है? तो जब नदी का ताज़ा जल और सागर का लवणीय जल मिश्रण मिल जाता है तो उसको हम बोलते हैं ब्रैकिस वाटर। कौन सा बोलते हैं? ब्रैकिस वाटर। और ये डेल्टा ई भागों में पाया जाता है। ये जो ब्रेकिस वाटर है, जहाँ पर मैंग्रोव वन मिलते हैं, सुंदर वनस्पति मिलती हैं, सुंदर वन जिनको बोलते हैं, वहाँ पर ये पाया जाता है। तो नदी की ताज़ा जल और सागर के लवणीय जल का मिश्रण क्या कहलाता है? ब्रेकिस वाटर कहलाता है।
अगला है, संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप किस नदी किस नदी पर पाया जाता है? तो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली द्वीप है और ये ब्रह्मपुत्र नदी पर पाया जाता है। कहाँ पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर। फ्रेंड्स, आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन मेरी इंस्टा आईडी है। अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टा पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे इंस्टा पर फॉलो कीजिएगा और फॉलो करके मुझे मैसेज भी कीजिएगा। एक ग्रुप बनाया जाएगा, उसमें आपको जोड़ेंगे। यहाँ पर भी आपको बहुत important important question answers, important motivational thought मिलते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से व्हाट्सअप Telegram group से भी जुड़ जाइएगा। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? महेंद्रगिरी पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है और इसकी ऊंचाई लगभग 1501 मीटर है। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? महेंद्रगिरी है। नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेट्टा। नील नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडा बेट्टा है और इसकी लंबाई कितनी है? छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है। दो याद रखिएगा, नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडा बेट्टा है और इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर इसकी लंबाई है। अगला क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी देखी जाए तो वो उसकी सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी है। और नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी थी? नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी हमने ऊपर बताई है कि डोडा बेट्टा है। और अनाईमुड़ी की आपसे हाइट पूछे तो इसकी है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। अनाईमुड़ी की हाइट कितनी है? छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। और ये जो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी, और ये आपसे पूछे ये अनामुड़ा अन, जो अनाईमुड़ी है वो कौन सी पढ़ाई पहाड़ी पर स्थित है? तो ये अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है, अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है। तथा पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? मैंने अभी बताई महेंद्रगिरी। ये क्या है कि ये घाट में अगर शिखर पूछा जाए तो ये विशाखापट्टनम आ जाएगा। और नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदाबेट्टा है। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी हिल्स एक प्रकार के ब्लॉक पर्वत हैं, इस पर एक विशेष प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, उसका नाम क्या है? ऊटी। नीलगिरी पर नीलगिरी पहाड़ियों पर एक ब्लॉक पर्वत है, उस पर उस पर एक पर्यटन स्थल है, उसका नाम क्या है? ऊटी है। गारो खासी जयंती पहाड़ियाँ कहाँ पर पाई जाती हैं? मेघालय में पाई जाती हैं। मेघालय की कैपिटल है शिलांग। फ्रेंड, मेघालय के सीएम और गवर्नर, मुख्यमंत्री और राज्यपाल कौन-कौन है मेघालय के, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी चुनाव के कारण ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये आंसर।
प्रायद्वीपीय पठारी भाग का कौन सा तट अधिक चौड़ा है? पश्चिमी, पूर्वी, कोंकण या मालाबार? तो जो सबसे अधिक चौड़ा भाग है वो है पूर्वी। पूर्वी भाग पश्चिमी भाग की अपेक्षा ज़्यादा चौड़ा है। सागरीय लहरों के निक्षेपण तथा दक्षिण भारत की बड़ी नदियों के डेल्टा के प्रभाव से पूर्वी तटीय मैदान पश्चिमी मैदान से अधिक चौड़ा है, तो याद रखिएगा। अगला है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ पर है? उड़ीसा के तट पर है। एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ पर है? उड़ीसा के तट पर है। इसको व्हीलर्स द्वीप कहा जाता था। भारत का प्रसिद्ध चांदीपुर प्रशिक्षण केंद्र भी यहीं पर है। और पहले इसको क्या बोलते थे? व्हीलर्स द्वीप बोलते थे। अब ये भी पूछ सकते किस द्वीप का नाम बदला है, तो व्हीलर्स द्वीप का नाम बदल दिया है। अगला क्वेश्चन है, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा किस प्रकार का है? गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा चापाकार है। कैसा है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा? चापाकार है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा। हिमालय पर्वतमाला की लंबाई अधिकतम कितनी है? 2400 किलोमीटर है। कितनी है? 2400 किलोमीटर हिमालय पर्वत की अधिकतम लंबाई है। अगला क्वेश्चन है, कश्मीर घाटी में पाए जाने वाले घास के मैदान को क्या बोलते हैं? मर्ग बोलते हैं। कश्मीर घाटी में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? मर्ग बोलते हैं। आपने ये पढ़ा होगा कि कश्मीर घाटी में पाए जाने घास मर्ग कहते हैं, जैसे कि गुलमर्ग है, सोनमर्ग है, और उत्तरांचल में इन्हें बुग्याल और पयार कहते हैं। कश्मीर में जिनको मर्ग बोलते हैं ना, उसको ही उत्तरांचल में बुग्याल और पयार बोलते हैं। ये दोनों याद रखिएगा। ये जो जैसे कि जो कश्मीर घाटी में पाए जा रहे हैं उन्हें क्या बोल रहे हैं हम? उन्हें मर्ग बोल रहे हैं। और बुग्याल किसको बोलते हैं? जो उत्तराखंड में पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, ये इंस्टाग्राम आईडी है, फॉलो ज़रूर कीजिएगा और इस व्हाट्सएप ग्रुप पर मुझे ज्वाइन कीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, और कमेंट बॉक्स से जो एमपी वाला GK है वो पार्ट देख लीजिएगा। नहीं आप बोलेंगे एमपी नहीं करा रही हूँ मैं, तो मैं अलग से उसका कोर्स बना दिया है। <coughs> कौन सा दर्रा सह्याद्री में नहीं पाया जाता है? तो ये सभी दर्रे सह्याद्री में पाए जाते हैं, चाहे भोर घाट हो, चाहे पाल घाट हो, चाहे थाल घाट हो, ये सभी पाए जाते हैं, तो कोई नहीं इसका आंसर हो जाएगा। भारत के पश्चिमी तटीय मैदान का दक्षिणी भाग क्या कहलाता है? भारत का जो पश्चिमी तटीय मैदान है ये वाला, इसका ये जो दक्षिणी भाग है ये ये मालाबार तट कहलाता है। भारत का पश्चिमी तटीय मैदान का दक्षिणी भाग क्या कहलाता है? मालाबार कहलाता है। कौन सा एक प्रवाल द्वीप है? तो ये सभी प्रवाल द्वीप होते हैं, चाहे लक्षद्वीप हो, चाहे मिनिकाय हो, चाहे कवरत्ती हो, ये सभी जो हैं वो प्रवाल द्वीप है। कन्याकुमारी से भूमध्य रेखा कितनी दूर है? कन्याकुमारी से भूमध्य रेखा लगभग 899 किलोमीटर दूर है। और कन्याकुमारी के उत्तर में है भूमध्य रेखा और लगभग 899 किलोमीटर कन्याकुमारी से भूमध्य रेखा दूर है। सूरत से गोवा तक का तट क्या कहलाता है? सूरत से गोवा तक का तट, ये दोनों ही पश्चिमी तट में आते हैं। और ये जो सूरत है गुजरात में और यहाँ पे गोवा है, तो ये जो तट है वो कौन सा तट कहलाता है? ये कोंकण तट कहलाता है। कौन सा कहलाता है? कोंकण तट कहलाता है। सूरत गुजरात में है और गोवा, गोवा सूरत से गोवा तक कोंकण तट कहलाता है। और कच्छ तक फैले विस्तृत तट को सौराष्ट्र कहते हैं। गोवा से कुमारी अंतरीप, अभी हमने पढ़ा ये दक्षिण वाला तट क्या कहलाता है? गोवा से कुमारी अंतरीप तक का मालाबार तट कहलाता है। पूर्वी तट पर उत्तरी भाग को, पूर्वी तट का जो उत्तरी भाग है इसको सर, उत्तरी सरकारी तट कहते हैं और ये दक्षिण भाग है इसको कोरोमंडल तट कहते हैं। आप बोलेंगे तो एक तटों पर भी एक वीडियो बना दूंगी मैं, अगर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा तो पूरे तट आपको याद हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके अलावा ये कुछ मेरी ई बुक हैं, अगर आप ई बुक लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। यूनिट टेन पूरी एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको इसकी सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी। यूनिट नाइन की दो सौ उनचास में मिल जाएगी। और ये mp gk की ई बुक है साठ रुपये की। तो अगर आप ये कोई भी पीडीएफ लेना चाहते हैं मध्य प्रदेश बजट की तीस रुपये में आयोग की, तो आप मुझे व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। Okay friends, thank you.